भाईयों भेनों मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि Aerobeika लेने का तरीका सही Aerobeika डिवाइस लेने का सही तरीका Aerobeika डिवाइस जब हम लोग पैकेट से खोलते हैं तो इसमें दो डिवाइस आते हैं एक Main Device, Aerobeika का और दूसरा Mouth Piece इसमें हमें पहले mouthpiece main device के साथ attach कर लेना है दूसरी सबसे बड़ी main बात है एरोबिका यूज़ करने से पहले इसमें 5 resistance दिये गए है हमें ध्यान रखना है कि हमें अपना जो resistance point है उस दिशा में रखना है जो हमारे health care professional ने हमें decide किया है लेने से पहले एक बार चेक कर लीजिए कि जो अपना resistance point है वो उसी setting में है जो setting हमें अपने डॉक्टर साब ने हमें बताई है अरोबिका लेने से पहले हमें अपनी सास बाहर की तरफ छोड़नी है और ध्यान रखें कि जो हमारा हाथ है वो acceleration जो point है उसको block नहीं करना चाहिए सास लंबी लेनी है हमें सास लंबी दूर तक कम जरा जोर लगा के छोड़नी है वन इस्टू टू के रेशो में कम से कम दस मिंट दिन में दो बार सुबर शाम या जैसे आपके डॉक्टर ने आपको सला दी है अरोबिका लेने की अरोबिका लेने के समय हमें एक चीज का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि हमें अपने गाल हवा से फुलाने नहीं है हमें अपने गाल ऐसे नहीं करने है ध्यान रखें कि हम लंबी सास ले और लंबी सास छोड़े गाल हमें फुलाने नहीं है शुक्रिया